सर, हम मीठे टेस्ट के बारे में हमने बात की और आपने बताया कि पाँच गुना ज़्यादा लोग शुगर खा रहे हैं, अ, उसके कारण आजकल लीवर खराबी हम ज़्यादा देख रहे हैं। एक और टेस्ट सर जो आपने बीच में बताया था लीवर खराबी के बारे में, सुश्रुत संहिता का रेफरेंस देके कि खट्टे टेस्ट की ज़्यादा होने से भी लीवर ख़राब होता है। अभी सर बीच में कोविड आया था और कोविड के दौरान विटामिन सी, विटामिन सी के नाम पे कि विटामिन सी से इम्यूनिटी बढ़ती, तो लोगों ने भर भर के खट्टे खाए थे। तो क्या इस खट्टे रस का भी ज़्यादा प्रयोग लीवर ख़राब करता है?
ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। अगर विटामिन सी के बारे में हम लोग देखेंगे तो डायरेक्टली विटामिन सी लीवर के लिए अच्छा है क्योंकि उसमें एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट होता है। और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस नाम की जो एक चीज़ होती है, मतलब इसको सिंपल भाषा में हम लोग समझते हैं कि ज़्यादा ऑक्सीजन होने के कारण किसी चीज़ का ऑक्सीडेशन हो जाना।
हम्म, हम्म।
सादी भाषा में अगर मैं आपको कहूँगा कि लोहा है, लोहा में जब लोहा लोहे का जब एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन से संयोग हो जाता है तो वो जंग पकड़ना शुरू कर देता है और लोहा जो होता है वो जंग पकड़ता है, उसका ऑक्सीडेशन होता है। उसी तरह से हमारे बॉडी में अगर ऑक्सीजन ज़्यादा हो गया, जिसको आरओएस कहते हैं, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज, वो ज़्यादा हो गई तो उसके कारण ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस नाम की एक चीज़ बॉडी में डेवलप हो जाती है और उसको कम करने का कारण ये ऑक्सी एंटीऑक्सीडेंट्स करते हैं। विटामिन सी इनमें एक एंटीऑक्सीडेंट है।
हम्म, हम्म।
लेकिन मुझे विटामिन सी पाने के लिए हर बार गोली खाने की ज़रूरत है क्या? इस चीज़ के बारे में भी सोचना आवश्यक है, क्योंकि अगर विटामिन सी मुझे सबसे अच्छा किस चीज़ से मिलता है तो उसके लिए जो सबसे अच्छी चीज़ है वो है आंवला।
आंवला, ओके,
हाँ, तो आंवला जो है, अगर आप रॉ आंवला मतलब कच्चा आंवला, खट्टा आंवला, लोग आंवले का भी क्या करते हैं कि आंवले का मुरब्बा बना लिया, आंवले की कैंडी बना ली, उसमें भी भर भर के स्वीट डालेंगे और उसकी वजह से क्या होता है कि विटामिन सी जो होता है वो पानी में घुलता है, वो अलग अलग प्रोसेस से उसका कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है। तो जितना आपको पॉसिबल है अगर आप ताज़ा आंवला खाएंगे, और हमारे हमारे बहुत से पेशेंट को बोलते हैं कि दिन में अगर एक ताज़ा आंवला आप खाते हो, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि ज़्यादा मात्रा में खट्टा खाना मतलब जल्दी बूढ़ा होना है। इसके बारे में मैंने बताया था कि अत्यम्लम जरा साक्षात, लेकिन ये भी आयुर्वेद की विशेषता है, जो खट्टा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा आता है, उसी खट्टे पदार्थ में आने वाली बहुत खट्टी चीज़ है वो है आंवला, और वो आपको जवान बनाए रखता है। इसलिए आयुर्वेद कहता है कि आमल की वयस्थापना नाम, वयस्थापन मतलब क्या, बढ़ती उम्र मानो थमसी जाए, हमने सुना था कि स्थापन करना मतलब क्या, बढ़ती उम्र को रोकना। एक एक चीज तीन साल बाद जितनी उसका वेयर एंड टेयर होना चाहिए था, आज आज हम लोग देखते हैं कि चालीस साल का आदमी साठ साल का दिखता है।
एकदम राइट
और कुछ लोग आप देखेंगे जिनका एज सिक्सटी होगा फिर भी वो पचास के लगते तो ये चीज मतलब आपकी उम्र हो चुकी है लेकिन आपकी वो उम्र दिखती नहीं है।
जी।
ये भी जो चीज़ होती है ये आंवले के कारण हो सकती है। तो उस तरह से अगर हम लोग आंवला खाएंगे तो हमारे liver के हेल्थ के लिए वो अच्छा है। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर हम लोग इमली से बनी हुई चीज़ खाएंगे, अगर हमने कहा कि जैसे कहा कि केचप अगर हम लोग ज़्यादा खाएंगे, हम लोग चाइनीज़ और उसमें अलग अलग जो चीज़ें पड़ती है, अलग अलग सॉस जो पड़ते हैं, वो अगर हम लोग ज़्यादा खाएंगे तो वो हंड्रेड परसेंट आपके liver को डैमेज करने वाला है। बाय द वे एक और चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि हम हमारे बच्चे अलग अलग कंपनियां ऐड चलाती हैं और उसमें दिखाते हैं कि बच्चे को अगर सब्जी पसंद नहीं है तो उसको साथ में केचप डाल दो तो वो सब्जी खाएगा। और माँ उसी चीज़ को देखते हैं कि क्योंकि हर माँ को लगता है कि मेरे बच्चे ने ज़्यादा खाना चाहिए।
<laughs>
लेकिन आपको ये जान के थोड़ी सी हैरानी होगी कि फ्रांस में बच्चों के लिए केचप बैन है।
ओके।
अमेरिका में कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां पे प्री स्कूल में, मतलब जो बच्चे प्राइमरी स्कूल और प्री स्कूल में जाते हैं, मतलब फोर्थ स्टैंडर्ड तक के बच्चों को सॉस खाना अलाउड नहीं है।
अरे बाप।
तो जो चीज अमेरिका के बच्चे को अलाउड नहीं है, लेकिन भारत के बच्चे वो हमारे ग्राहक है, तो हम लोग उनको भर भर के खिलाते रहेंगे, उनको हर सब्जी में हम लोग डाल के देंगे, पराठे में हम लोग डाल के देंगे, उसको हम लोग ब्रेड के साथ डाल के देंगे। ये क्या हो रहा है और किस तरह से पूरी दुनिया हमें एक सिर्फ कस्टमर की तरह या कंज्यूमर की तरह देख रही है, इसके बारे में भी कहीं ना कहीं सोचना ये चीज़ बहुत आवश्यक है, ऐसे मुझे लगता है। और शायद मैं ऐसे सोचता हूँ कि बाकी की चीज़ शायद लोगों को याद रहे ना रहे कि मराठी में हमारे कहते हैं कि आपको गिराइक नहीं बनना चाहिए, मतलब आपको हमेशा कोई आके ना आपको उल्लू नहीं बनाना चाहिए। मराठी में कहते हैं कि मला गिराइक बनवलं, मतलब मुझे कोई आके चुना लगा के चला गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो अलग अलग कंपनियां आपको अलग अलग तरह से आके चुना लगा के चली जाती है और ये हमारे ध्यान में भी नहीं आता है। तो इसके बारे में अगर हम लोग थोड़ा सा विजिलेंट होंगे, आजकल हर किसी के हाथ में मोबाइल है, उस मोबाइल में हम लोग बहुत सी अच्छी चीज़ें भी गूगल कर सकते हैं। तो आप चाहिए तो आप गूगल करके देखिए कि अमेरिका में कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे केचप बैन है, और हमारे बच्चे जब हम लोग ये देख रहे हैं तब हमारा बच्चा सामने बैठ के अगर केचप खा रहा है तो अमेरिका का बच्चा बच्चा है और भारत का बच्चा बच्चा नहीं है। उसकी हेल्थ के बारे में कौन सोचेगा? यह महत्वपूर्ण है।
ये बहुत ही अच्छी बात सर ने बताई कि हम हमारे बच्चों को, क्योंकि वो खा नहीं रहा है तो केचप के नाम पर कुछ भी उसके शरीर में डाल रहे हैं, और आजकल छोटे-छोटे बच्चों की भी liver का सत्यानाश हमें देखने मिल रहा है। तो जैसे सर ने बताया कस्टमर मत बनिए। कस्टमर कई बार हम मजाक में बोलते हैं कस्टमर शब्द का मतलब है जो कष्ट कर कर के मर जाए, तो आप कस्टमर मत बनिए। आपको खट्टा अच्छा टेस्ट है, आयुर्वेद में छः टेस्ट खाने बोले हैं, बट सर ने बताया कि आप खट्टा खा रहे तो आंवले वाला खट्टा खाइए, और ज़बरदस्ती का विटामिन सी के नाम पे आप टमाटर, केचप, ज़बरदस्ती नींबू निचोड़ निचोड़ के दिन में 10-12 नींबू निपटा दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें बचेंगे तो ज़्यादा अच्छा, वरना खट्टा बुढ़ापा लाने वाले जो टेस्ट हैं उनमें से एक है, ऐसा सर ने बताया। सर खट्टे की हम बात कर रहे हैं, हमारे देश में कई जगह कल्चर देखा जाता है और हमारे एक एडिटर थे सूरत से, उनके फादर की लगभग 50 या 52 की एज में उनका देहांत हो गया और डॉक्टरों ने जब बताया तो उसमें आया था कि लीवर सिरोसिस हुआ, लीवर ख़राब हुआ और देहांत हो गया। तो वो जो एडिटर हमारे थे उनका हमेशा ये डाउट होता था कि हम तो शाकाहारी थे, हम कभी भी कुछ किया, नॉन वेज अल्कोहल हमने किया नहीं, तो मेरे फादर का लीवर कैसे ख़राब हुआ। इससे जुड़ा मेरा ये जो सवाल है वो ये है कि सर गुजरात, हरियाणा, पंजाब, इन सारी जगहों पे हम देखते हैं कि खाना खाने के बाद छाछ पीना या खाने के साथ दही खाना दोपहर को, सुबह शाम तीनों टाइम होता है। क्या ये दही छाछ वाला जो खट्टापन है वो भी लीवर ख़राब करता है?
ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। दही छाछ और एक चीज़ मैं इनमें इसमें इंक्लूड करना चाहूँगा वो है पनीर। आजकल पनीर भी लोग बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, तो उसमें भी एक तरह की खटास होती है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो दही ये एक चीज़ ऐसी है कि आयुर्वेद में एक स्पेसिफिकली बताया गया है कि दही खाने के कुछ नियम बताए गए हैं। एक तो पहली चीज़, दही पूरे साल भर नहीं खाना है। आयुर्वेद की और एक विशेषता है कि आयुर्वेद बताता है कि कुछ चीज़ें ऐसी है जो आप आंख मूंद के कभी भी खा सकते हो, ऐसे रेगुलरली खाने के कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐसी बताई गई है जो बिल्कुल नहीं खानी गई है, ऐसा एक ग्रुप आयुर्वेद में बताया है। और एक इंटरमीडिएट ग्रुप बताया कि जो चीज़ें आप कभी कभार खा सकते हैं लेकिन डेली आपको नहीं खानी है।
हो हो।
आई विल रिपीट इट, जो चीज़ आप कभी कभार खा सकते हो लेकिन उसका आपको अभ्यास नहीं करना है, आपको वो डेली नहीं खाने है, ऐसी चीज़ों में दही का वर्णन आयुर्वेद में आता है कि जो डेली नहीं खाना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आजकल लोग अलग अलग तरह के योगर्ट भी खाते हैं, दही खाना पसंद नहीं है, दही को योगर्ट नाम दे दो फिर थोड़ा सा उसको स्टेटस आ जाता है।
हम्म।
तो दही खाने के कुछ नियम बताए गए हैं, उसमें बताया गया है कि रात में दही नहीं खाना है।
जी।
और जो चीज़ों पे एटमॉस्फेयर में गर्मी ज़्यादा होती है ऐसे टाइम पे आपको दही नहीं खाना है, क्योंकि दही स्वभाव से उष्ण है, दही ठंडा नहीं है। हम लोग फ्रिज से निकालते हैं तो हम लोग उसको समझते हैं कि ये ठंडा है, लेकिन दही ठंडा नहीं, दही की जो तासीर कहा जाता है, दही की तासीर गर्म है। तो ठंडी के दिनों में आप खा सकते हो, जब आपकी पाचन शक्ति अच्छी हो तब आप दही खा सकते हो।
हम्म, हम्म।
इन दिनों में ज़्यादा दही खाना ये बात सही नहीं है। और आयुर्वेद में बताया गया है कि गलत तरीके से दही खाने वाले अलग-अलग व्याधि आयुर्वेद में बताया गया है, और उसमें एक व्याधि आयुर्वेद में बताया वो है कामला।
ओके।
मतलब पीलिया मतलब जॉन्डिस मतलब लीवर की तकलीफ। तो गलत तरीके से अगर आप दही खा रहे हैं, आप दिन में दही खा रहे हैं, आप जो दही पूरी तरह से जमा नहीं है ऐसा दही खा रहे हैं, तो ये दही आपको लीवर को डैमेज कर सकता है।
हम्म, हम्म।
तो लीवर का डैमेज कम करने के लिए हम लोग दही में क्या डाल सकते हैं, ये फिर एक मेरे ख्याल से एक प्रश्न यहाँ पे उपस्थित होता है। तो आयुर्वेद में बताया गया है कि अलग-अलग चीज़ें बताई गई है, उसमें शक्कर है, उसमें हनी है मतलब शहद है। तो आयुर्वेद में यह बताया गया है कि आंवले की पाउडर अगर हम लोग दही में डाल के उसको कंज्यूम करते हैं तो दही से होने वाले जो दुष्परिणाम है या दही से होने वाले जो कुछ तकलीफ है उसको हम लोग कम कर सकते हैं या फिर उसको हम लोग टैकल कर सकते हैं। तो दही में अगर आप लोग आंवले का पाउडर डाल के खाते हैं तो उस तरह से खा सकते हैं, लेकिन मेरी सलाह ऐसी होगी जो नियम बताए गए हैं उनके अनुसार ही दही खाना चाहिए, नंबर वन। छाछ पी सकते हैं क्या? बिल्कुल पी सकते हैं, लेकिन लोग छाछ से अपना गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट धोते हैं, छाछ पीते नहीं है। इतनी छाछ पीते हैं उसे कच्ची बियर कहा जाता है।
हम्म, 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 हम्म,
हाँ, और ये इतनी पतली छाछ होती है, छाछ किस तरह से बनाई चा-, बनानी चाहिए इसका भी आयुर्वेद में वर्णन दिया है। और उस तरह से जो बताया गया तक्र के अलग-अलग प्रकार बताए गए हैं, तो लस्सी भी तक्र का प्रकार बताया। तो छाछ के नाम पे अगर आप दही को सिर्फ मथोगे, उसमें थोड़ी सी शक्कर डाल के उसकी लस्सी बना के पियोगे तो वो अच्छा नहीं है आपकी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जितना दही है उसमें 50% पानी डालिए, उसको अच्छी तरह से मथिए, उसमें जो मक्खन आएगा उसको निकाल दीजिए और बाद में ये जो छाछ रहेगी उसमें आप जीरे की पाउडर डालिए, सेंधा नमक डालिए, आप सौंठ डालिए या फिर सौंठ, मिरी और पिपली, इन तीनों को त्रिकटु बताया गया है आयुर्वेद में, ये उसमें आप डालिए और वो छाछ पीजिए। कितना पीना है? लगभग डेढ़ सौ एम एल, डेढ़ सौ एम एल मतलब एक आधा प्याला से पौना प्याला या फिर एक छोटा सा जो हमारा कप होता है उतनी छाछ हमें पीनी चाहिए।
डेढ़ सौ एम एल। ओके।
लोग क्या करते हैं, बोतल भर भर के छाछ पीते हैं और बेसिकली उसमें छाछ होती भी नहीं, उसमें ज़्यादा पानी ही होता है, तो वो आपके शरीर को नुकसान करने वाला है।
हम्म, हम्म।
इसलिए कोई भी चीज़ सही या गलत उस पर निर्भर करता है कि किस, किस तरह से हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं। इसलिए तक्र लेना, लीवर अगर खराब हो जाता है उसके कारण उदर नाम की एक व्याधि होती है जिसमें, जिसको मॉडर्न साइंस एसाइटिस कहता है, जिसमें पेट में पानी भर जाता है, उस उदर में तक्र पीना पथ्यकर है।
ओके।
तो छाछ पीना अच्छी चीज बताई गई है, इसलिए छाछ पीनी चाहिए, लेकिन छाछ किस तरह से बनानी चाहिए इसके बारे में सोचना ये बहुत आवश्यक है। तो इसकी जो विधि मैंने बनाई, इस विधि से अगर हम लोग छाछ बनाते हैं तो उसके लिए अच्छी है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे एड ऑन करना चाहूँगा कि आजकल बहुत से लोग ऐसे बोलते हैं कि दही में, छाछ में गुड बैक्टीरिया है।
इसमें गुड बैक्टीरिया होता है जो बेसिकली लैक्टोबैसिलस नाम के जो बैक्टीरिया होते हैं वो इसमें होते हैं।
हम्म।
तो ये गुड गुड बैक्टीरिया और लीवर की कंडीशन या फिर Fatty Liver, इनका भी बहुत क्लोज रिलेशन है। तो आपके शरीर में अगर गुड बैक्टीरियाज है तो आप वो कुछ ऐसी चीजें या फिर ऐसे कुछ मेटाबोलाइट्स उनको कहते हैं या फिर ऐसे कुछ द्रव्य निर्माण करते हैं जो आपको लीवर के स्वस्थ रखने में, लीवर में फैट नहीं जमा होने देते, इस तरह की उनकी एक्शन होती है।
हम्म।
तो अगर मैं प्रिस्क्राइब मात्रा में ये छाछ पीता हूँ तो उससे क्या होगा कि मेरे बड़ी आंत में, लार्ज इंटेस्टाइन में या कोलोन में जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं उनकी संख्या बढ़ती है और जिसकी वजह से मेरा लीवर स्वस्थ होने में मदद मिलता है। तो मॉडर्न साइंस भी कहीं ना कहीं आज इस चीज़ से जो आयुर्वेद में बताया गया है कि उदर में, क्योंकि एक कंडीशन होती है जिसको हेपेटिक इंसेफेलोपैथी बोलते हैं, मतलब उसके बाद पेशेंट कोमा में चला जाता है कि लीवर अगर काम नहीं करता है तो उसके कारण अमोनिया नाम का जो एक पदार्थ होता है जो बॉडी में बहुत बढ़ता है और उसकी वजह से फिर पेशेंट का बिहेवियर चेंज हो जाता है, उसको फिट आने लगती है, इसको हेपेटिक इंसेफेलोपैथी कहा जाता है।
ओके।
इसमें भी गट माइक्रोबायोम मतलब हमारे शरीर में जो बैक्टीरियाज होते हैं उसका बहुत अच्छा रोल है, बहुत बड़ा रोल है। और अगर हमारा गट माइक्रोबायोम अच्छा है, मतलब अगर हमारे आंत में अच्छी तरह के या फिर अच्छी कम्युनिटी के बैक्टीरियाज अगर ज़्यादा है तो उससे हम लोग इंसेफेलोपैथी से बच के रह सकते हैं। और अगर हमारे इंटेस्टाइन में अच्छे बैक्टीरियाज नहीं है, बुरे बैक्टीरियाज है, उनकी संख्या अगर ज़्यादा है, और ये बुरे बैक्टीरिया बढ़ते क्यों है, तो ये फास्ट फूड और ये सब चीज़ों से बढ़ते हैं।
हम्म।
तो अगर हमारे शरीर में बुरे बैक्टीरिया ज़्यादा है तो हमें लीवर फेलियर की वजह से इंसेफेलोपैथी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो अगर आप सही मात्रा में सही तरह से बनाई हुई छाछ भी अगर पीते हैं तो वो भी आपको प्रोटेक्ट करके रखेगी लीवर में फैट जमा होने होने से, और साथ में अगर आपके लीवर में प्रॉब्लम है तो उस पर और उसकी कॉन्सिक्वेंसेस न हो, उसमें और खराबी न हो, इसके लिए भी ये आपको छाछ मदद करेगी।
तो सर ने बताया छाछ के बारे में। हम बहुत बार संस्कृत में ये शब्द भी सुनते हैं कि तक्र शक्रस्य दुर्लभम, की देवताओं को भी तक्र मिलती नहीं। पर एक और पॉइंट आयुर्वेद का आपको ध्यान रखना चाहिए कि इसी सुश्रुत संहिता में तक्र के बटर मिल्क या छाछ के फ़ायदे बताते हुए फिर उन्होंने उसकी ये भी कब नहीं लेना चाहिए उसकी कंडीशन भी बताई है, जैसे नैवम तक्रम क्षति दद्याद न उष्ण काले न दुर्बले न मूर्छा ब्रह्मदाहेशु न रोगी रक्त पैत्तिके। ये सारी कंडीशन है कि गर्मी में खून निकलने पे, कमजोरी आने पे, चक्कर आने पे, इन सारी कंडीशन में तक्र अच्छी नहीं है। तो सर का या आयुर्वेद का कहना है कि आप अपनी कंडीशन देखिए, मात्रा डिसाइड कीजिए और उतनी मात्रा में आपके लिए छाछ ठीक है, बजाय एक एक लीटर दो दो लीटर। कई लोग तो रात को भी सर खाने के बाद छाछ पीते हैं, वो तकलीफ करेगी। सर जब आप बात कर रहे थे खट्टी चीज़ों में, एक आपने शब्द पनीर भी बोला था, तो पनीर का और लीवर का क्या रिलेशन है?
पनीर का और liver का डायरेक्ट रिलेशन ऐसे बात नहीं कर सकते, लेकिन पनीर को आयु, आयुर्वेद में किलाट कुर्ची का इस तरह से बताया गया है कि जो चीज़ें मतलब जिसमें दूध में खटास हम लोग डालते हैं, कुछ खटा पदार्थ हम लोग डालते हैं, जैसे पनीर बनाने के लिए उसमें हम लोग नींबू डालते हैं और उससे पनीर तैयार होता है, बंगाली मिठाई भी उससे ही बनती है। तो ये चीज़ें जो होती है, ये सभी चीज़ें पचने में भारी होती है, बहुत भारी होती है, ऐसे आयुर्वेद कहता है।
ओके। हम्म।
तो अगर आप ज़्यादा मात्रा में, जिनका पाचन शक्ति अच्छी है, ऐसा ही आदमी उसे खा सकता है। और अगर आपकी पाचन शक्ति अच्छी नहीं है, और पाचन शक्ति कब बढ़ेगी? अगर मैं रेगुलरली एक्सरसाइज कर रहा हूँ तो मेरी पाचन शक्ति बढ़ेगी। आजकल एक्सरसाइज करने वाले लोग कितने कम है।
हाँ हाँ।
जिम की मेंबरशिप जितने लोग लेते हैं उतने लोग अगर जिम में पहुंच जाए तो वहां पे खड़े रहने के लिए जगह भी नहीं होगी।
हाँ।
ये सब जिम उस वजह से, इसी वजह से चालू है क्योंकि जितने लोग मेंबरशिप लेते हैं उसमें पाँच से दस परसेंट ही लोग जिम में जाते हैं, इसकी वजह से वो लोग वहां पे जाके एक्सरसाइज कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये चीज़ ध्यान में रखना ज़रूरी है कि मैं उसे पचा पाऊंगा या नहीं। इसलिए पनीर आपने महीने में एक आध बार खा लिया तो बात ठीक है, लेकिन पनीर छोटे बच्चे होते हैं, वो चीज़ के क्यूब्स होते हैं, पनीर होते हैं, वो आत, आते जाते खाते रहते हैं। तो ये भी चीज़ बहुत ज़रूरी है इसके बारे में सोचना। और अगर आप नॉर्थ में रह रहे हैं, समझो हिमाचल जैसे प्रदेश में हो गए जहाँ पे ठंड ज़्यादा है, तो वहाँ वहाँ पे शायद आप इसको पचा सको। लेकिन मुंबई जैसी जो कंडीशन है, बाकी मेट्रो सिटीज़ है या फिर साउथ इंडिया अगर आप लोग देखोगे तो इतनी ज़्यादा मात्रा में पनीर खाना ये बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है और उससे आपको liver से रिलेटेड प्रॉब्लम्स यकीनन हो सकती है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना भी बहुत ज़रूरी।
सर पर एग्जैक्टली होता क्या है, क्योंकि लोग तो बोलते हैं कि वेजिटेरियंस के पास प्रोटीन के सोर्स नहीं है, प्रोटीन के सोर्स नहीं है, तो थोड़ा बहुत व्यायाम करते हैं और पनीर खाते हैं। तो सर होता क्या है कि पनीर खाने से ऐसे liver में क्या प्रॉब्लम होती
तो जैसे हमने देखा था कि जो चीज़ खट्टी होगी ज़्यादा मात्रा में, वो चीज़ क्या करेगी, तो वो चीज़ हमारे बॉडी में पित्त को बढ़ाएगी।
है? ओके।
ओके, और हमने ये भी देखा था कि जो चीज़ खट्टी होगी वो हमारे रक्त को भी बढ़ाएगी।
हाँ हाँ।
तो इस रक्त का हेडक्वार्टर बॉडी में यकृत है, ये भी हमने देखा है।
जी।
दूसरी चीज़, पनीर पचने में भारी भी होता है, तो ये अभिसंधि होता है। मतलब एक तरह से अभिसंधि का अगर मैं एकदम मोटे-मोटे शब्दों में बताने जाऊं तो जो बॉडी में ट्रैफिक जैम जैसी कंडीशन निर्माण कर देता है। मतलब ट्रैफिक जैम अगर हो जाए, कंजेशन अगर हो जाए, तो बॉडी में जो कुछ आने जाने वाले जो पदार्थ होते हैं वो अच्छी तरह से जा नहीं पाएंगे, हमारी ब्लड वेसल्स ब्लॉक होने लगेगी, ऐसी चीज़ें इसकी वजह से होती है। तो ये अभिसंधि होता है, पचने में भारी होता है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि हमारे liver में भी ट्रैफिक जाम जैसी कंडीशन निर्माण होगी। तो liver में ट्रैफिक जाम हो गया और साथ में liver में रहने वाला जो खून है, जो रक्त है, वो भी दूषित हो गया। तो दोनों चीज़ें यहाँ पे हो गई और इसकी वजह से पनीर से liver दूषित हो जाता है। ये आयुर्वेद का अंडरस्टैंडिंग है और इस तरह से चीज़ें होती हुए हम लोग हमारे प्रैक्टिस पे रेगुलरली देखते
पनीर के बारे में सर ने बताया, मैं भी पनीर लवर हूँ, हमें भी पनीर की भाजी, पनीर भुर्जी और पनीर पकौड़े ऐसे बहुत सारे आइटम पसंद है। पर जैसे कि सर ने बताया कि खट्टी चीज़ें होती हैं और आपके यहाँ पे ट्रैफिक जैम कर सकती है liver में, तो अगर आपकी पाचन शक्ति बहुत स्ट्रांग है तो कभी कभार ठीक है। बट अभी हम बीच में बात कर रहे थे तो सर ने बोला था कि आजकल डेली लोगों की पार्टी चालू है, तो डेली पार्टी या डेली पनीर सेहत के लिए, या कई लोग सर पनीर के क्यूब्स खाते हैं जो कि बिल्कुल अच्छे हैं नहीं। सर ऐसे ही हम जब छः रसों की बात कर रहे थे तो अभी मीठे और खट्टे की हमने बात की। नमक सर आजकल हम देखते हैं कि नमक लोग बहुत यूज़ करते हैं और ऐसे भी कई पेशेंट हैं जिनको दाल में, सलाद में, अचार, जूस, पापड़ कोई भी चीज़ हो उनको एक्स्ट्रा नमक जब तक न डाले तब तक उनको मज़ा ही नहीं आता। तो ये सब नमक खाने वालों का और liver ख़राब होने का क्या रिलेशन है?
नमक ये भी चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है और मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि सपोज़ हमने किसी चीज़ में नमक डाला ही नहीं, फिर भी मेरी बॉडी को सोडियम मिलने वाला है, क्योंकि बहुत सी चीज़ों में नेचुरली सॉल्ट अवेलेबल होता है।
ओके।
लेकिन हमारी एक आदत होती है कि हर किसी चीज़ को हम नमक मिर्च लगा के बात करते हैं, है ना, स्पाइस अप करना उसको बोलते हैं। तो बातें नमकीन हो जाती है, गाना भी है समंदर में नहा के और भी नमकीन हो गई हो। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं हम लोग हमारे फूड से भी रिलेट करते हैं, तो इसलिए किसी चीज़ में एक्स्ट्रा नमक डाले बगैर हमारी शांति नहीं होती है। सो आइडियली ज़्यादा मात्रा में नमक खाना हमारे liver के लिए अच्छा नहीं है। नमक का ही और एक एक्सटेंशन हमारा जो होता है वो है अलग अलग तरह के जो प्रिजर्वेटिव्स होते हैं वो भी बेसिकली अलग अलग सॉल्ट होते हैं। उसमें हमें जो पता है अजीनोमोटो, ये हाँ ये एक चीज़ हमें पता है जो चाइनीज़ में काफ़ी मात्रा में डाला डाला जाता है। तो ये भी अलग अलग तरह के सॉल्ट है। ये सभी सॉल्ट भी अभी हम लोग ने थोड़ी देर पहले देखा था कि नमक में बहुत ज़्यादा उष्णता है, तो जो चीज़ बहुत ज़्यादा बॉडी में हीट प्रोड्यूस करेगी वो एक तरह से हमारे liver में इन्फ्लेमेशन पैदा करती है, मतलब हमारे liver को जलाने लगती है।
हम्म हम्म। जी।
तो नमक बहुत कम मात्रा में भी होगा लेकिन उसका जो इम्पैक्ट है, जैसे एटम बम होता है, एटम बहुत छोटा होता है लेकिन उसकी वजह से होने वाला जो एक्सप्लोजन होता है या फिर उसकी वजह होने वाला जो डिस्ट्रक्शन होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो वही शक्ति नमक में भी है, इसलिए नमक कम खाना चाहिए एज इट इज़.
हम्म हम्म।
दूसरी और एक चीज़, नमक भी जैसे मैंने कहा था दही के बारे में, उसी तरह से नमक भी अभिसंधि होता है।
क्योंकि वाग्भट जी कहते हैं कि विषंदी लवणम सर्वम, कि सभी तरह के जो नमक होते हैं वो अभिसंधि होती है, मतलब नमक भी हमारी बॉडी में ट्रैफिक जैम जैसी कंडीशन निर्माण करेगा।
हम्म
तो जो जो चीज़ में एक्स्ट्रा सॉल्ट होता है, तो सॉल्टी बिस्किट्स हो गए, हम लोग बटर खाते हैं, बाहर से बटर लाके हम लोग खाते हैं, उसको भी बटर मतलब मक्खन है वो अगर ज़्यादा दिन तक उसे रखना है तो उसमें नमक डाल के रखते हैं।
हम्म हम्म
इसलिए जो हम लोग बाहर का बटर खाते हैं तो वो नमकीन होता है, तो वो हो गया। खारा सिंगदाने के बारे में मैंने बताया था, चिप्स हो गया। तो ये सभी चीज़ें जिसमें ज़्यादा मात्रा में नमक जाता है वो हमारे लीवर के लिए हानिकारक है और उनको हमें कम खाना चाहिए। It is better to go for सेंधा नमक, क्योंकि सेंधा नमक में सोडियम नहीं होता है, उसमें पोटेशियम होता है, तो हम लोग खा सकते हैं उसको। लेकिन उसके बारे में भी मुझे ये नहीं मिल रहा है तो सेंधा नमक हेल्दी है तो मैं बहुत ज़्यादा सेंधा नमक डालूंगा, ये भी चीज़ नहीं है। तो नमक पर्याप्त मात्रा में, लोग फल खाते हुए उसमें भी नमक लगा के खाते हैं, तो फल का जो नेचुरल टेस्ट है वो आपको पता ही नहीं चलेगा।
हम्म।
थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि रोज आंवला खाना है, तो लोग क्या करेंगे कि आंवले को नमक लगा के खाना शुरू कर देंगे, ये नहीं करना है। हर चीज का अपना एक स्वाद है जो नेचुरली उसमें प्रेजेंट है, उसको हम लोग कब फील करेंगे।
हम्म
तो थोड़ा सा क्या हो गया है कि जो चीजें जिसको जिसको हम लोग सटल कहते हैं, मतलब जो चीज़ों की बारीकी होती है उसको समझने में हम लोग कहीं ना कहीं कम होते जा रहे हैं। तो अलग-अलग फल जो हम लोग खाते हैं, तो समझो आपने केला खाया, आपने अंगूर खाए, आपने और कोई फल खाया, तो इन ये तीनों चीज़ें स्वीट होती है, लेकिन उसके मिठास में भी अंतर है।
ओके।
लेकिन हमें क्या हो गया है कि हम लोग इतनी ज़्यादा मात्रा में शुगर खाते हैं ना, तो शुगर में ही मिठास है ऐसे हमें लगता है, इन चीज़ों में मिठास है ऐसे हमें पता नहीं चलता है। तो ये जो सटल वेरिएशंस इन खाने पीने की चीज़ों में होता है, हर सब्जी के स्वाद में कुछ डिफरेंस होता है, उसमें कुछ विशेषता होती है। ये इस विशेषता को हम लोग ज़्यादा मात्रा में फैट डाल के, ज़्यादा मात्रा में तेल डाल के, ज़्यादा मात्रा में नमक डाल के इसको हम लोग ख़त्म कर देते। इसलिए इसका भी ज़्यादा मात्रा में उपयोग करना ये बेहतर नहीं है। अगर मैं आंकड़ों के हिसाब में बताना चाहूँ कि दिन में पाँच ग्राम से ज़्यादा नमक हमारे पेट में नहीं जाना चाहिए, एक थंब रूल के हिसाब से इसको हम लोग देख सकते
कई सारे लोगों को सर नमक की ही बात की तो नमकीन और फरसाण अगर ये खाने में ना हो तो उनको मज़ा ही नहीं आता। ये भी क्योंकि नमकीन फरसाण में हम देखेंगे तेल भी आ गया, नमक भी आ गया, तो ये फिर उतना ही डेंजरस ये भी हो जाता है
बिल्कुल उससे भी ज़्यादा डेंजरस है, उससे भी ज़्यादा डेंजरस है।
नॉर्मल नमक खाने के।
नमकीन फरसान कभी कभार खाने की चीज़ें हैं, और जो चीज़ कभी कभार खाने की है वो अगर रोज़ आपके प्लेट में आती है, इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है और उसके लिए हमें जागरूक रहना आवश्यक है।
हम्म। एक और टेस्ट सर हम देखते हैं कि नमक तो लोग खाते ही हैं, गाठिया, फाफड़ा, ऐसे बहुत सारे आइटम्स लोगों के, तेल, ये आलू भजी, कांदा भजी, ये सब भी चालू रहता है। इसके साथ साथ लोगों को छः टेस्ट में से एक और टेस्ट पसंद आता है, वो है तीखा।
कि जब तक उनको जबान नहीं जलेगी, कुछ तीखा सा फील नहीं होगा, तब तक उनको स्वाद में मज़ा नहीं आता है। तो क्या ये तीखे जो टेस्ट खाने वाले लोग हैं, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम तीखा भी खाने वाले लोग हैं, ये भी liver को ख़राब करता है?
ओके, अ, अगर हम लोग वैसे देखेंगे तो कटु रस भी एक तरह से रक्त की उष्णता बढ़ाएगा, ये चीज़ सही है, लेकिन जितना हम लोग उष्णता अम्ल और लवण रस में देखते हैं उतनी कटु रस में है नहीं, ये चीज़ ध्यान में रखना जरूरी है।
कटु मतलब तीखा?
कटु मतलब तीखा। और एक चीज़ ये यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए कि आजकल, आजकल मतलब लगभग पिछले डेढ़ सौ दो सौ साल से हम तीखे के रूप में मिर्च का प्रयोग कर रहे हैं, कैप्सिकम का प्रयोग, जो बेसिकली हमारे देश का है नहीं।
जी जी। ओके।
उससे पहले लोग तीखे के रूप में किसका उपयोग करते थे? तो मरीच का उपयोग करते थे, जिसे हम लोग मिरे बोलते हैं, काली मिर्च।
काली मिर्च। हम्म
तो उसका प्रयोग होता था और वो उसके लिए पूरी दुनिया पागल थी, क्योंकि काली मिर्च एक नेचुरल प्रिजर्वेटिव है और अगर नॉनवेज में आप उसमें काली मिर्च डाल के अगर खाते थे तो उससे वो अच्छी तरह से पचता भी था और उसकी, उसका स्वाद भी अच्छी तरह से बढ़ जाता था।
ओके।
इसीलिए तो वास्को द गामा इंडिया में आया था, वो काली मिर्च ढूंढने के लिए आया था।
हाँ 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 ओके।
हाँ, तो इतना महत्व काली मिर्च का था। तो ऐसी जी चीज़ें होती है काली मिर्च जैसे, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले त्रिकटु का के बारे में बताया, सोंठ, मरी और पिपली नाम की और एक दवा होती है, ये तीनों को मिला के त्रिकटु बनता है। और ऐसा, ऐसी जो कटु रसात्मक चीज़ें हैं वो एक तरह से liver के लिए अच्छी है,
तीखी चीज़ें अच्छी है liver के लिए?
एक तरह से अच्छी है सही मात्रा में अगर हम लोग ले तो, तो वो अच्छा है।
हाँ हाँ।
लेकिन ज़्यादा मात्रा में अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाने लगेंगे तो वो liver के लिए उतना अच्छा नहीं है। वो शायद liver के अंदर का जो ट्रैफिक जैम जैसी कंडीशन है उसको कम करेगा, लेकिन वो आपके रक्त धातु को बिगाड़ देगा, क्योंकि उसमें, उसमें ज़्यादा गर्मी है, इसलिए वो इफेक्ट वो कर सकता है।
गर्मी के कारण? हाँ हाँ।
तो इसलिए मैं कहूँगा कि जो चीज़ें ज़्यादा हीट डेवलप करती है उसमें अम्ल लवण जो चीज़ है वो तो liver के लिए बिल्कुल ही खराब है। उसकी तुलना में कटु रस मतलब तीखा जो पदार्थ है वो liver के लिए ठीक है, लेकिन उसके बारे में भी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तीखा खाना, मतलब जहाँ महाराष्ट्र में हम लोग देखेंगे तो कोल्हापुर जैसा जो रीजन है वहाँ पे ज़्यादा तीखा खा जा, खाया जाता है, मराठवाड़ा जो है वहाँ पे तीखा ज़्यादा खाया जाता है, राजस्थान अगर हम लोग देखेंगे, नागपुर का जो पार्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे ज़्यादा तीखा खाया जाता है। तो एक्सट्रीम लाल मिर्च खाना ये भी अच्छा नहीं है, लेकिन सही अनुपात में तीखा खाना ये हमारे liver को स्वस्थ रखने में मदद कर सकता है, ये भी यहाँ पे ध्यान में रखना जरूरी है।
चलिए, तो आप मसाले वाली तीखी चीज़ें ज़रूर खा सकते हैं जो कि liver के लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि जो वहाँ के ब्लॉकेज या ऑब्स्ट्रक्शन है उनको वो क्लियर करने में मदद करते हैं। पर बहुत ज़्यादा चिली या बहुत ज़्यादा तीखा, वो भी आपके लीवर या रक्त धातु को खास करके ख़राब करेगा। सर छः रस में दो रस और बचते हैं। कषाय रस तो हार्डली कोई खाता होगा, लोगों को कषाय रस बहुत बार पता भी नहीं चलता है। एक और सर हम आदत देखते हैं, कई लोग सर रोज़ वॉक करने के लिए जाते हैं और वॉक करने के बाद नीम का आजकल जूसेस मिलता है, वो नीम के जूस पीते हैं, तो ये लीवर के लिए अच्छा है या ख़राब है ये?
हाँ, तो देखिए ये एक थोड़ी सी जिसको बोलते हैं ना कि मिस इन्फॉर्मेशन, और वो ज़्यादा एनहांस हो जाती है तो वो आपको तकलीफ देने वाली है, ये बात हमें समझनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
आयुर्वेद में अलग अलग फॉर्मुलेशंस बताया है जिसको हम लोग पंचविध कषाय कल्पना कहते हैं।
जी।
मतलब उसमें किसी द्रव्य के चार पांच तरह के आप लोग दवाई बना सकते।
जी।
समझो आपको कोई द्रव्य मिल गया, समझो कुछ पत्ते मिल गए, तो उसको आपने कूट दिया और उसकी चटनी बना दी, उसको कहते हैं कल्क।
कल
उस कल्क को आपने कपड़े में डाल के उसको निचोड़ लिया और उसका आपने रस निकाल लिया, उसको कहते हैं स्वरस।
स्वरस।
उसका आपने काढ़ा बना लिया, उसको कहते हैं कषाय। और और दो चीजें होती है, उसको हिम और फांट कहा जाता है, उसके डिटेल में आज मैं नहीं जाऊं।
जी जी।
ओके, तो इन पांच इन पांचों को पंचविध कषाय कल्पना कहा गया है। और आयुर्वेद कहता है कि इस पंचविध कषाय कल्पना में सबसे ज्यादा पचने में भारी कल्पना कौन सी है, तो वो स्वरस है। तो मतलब जूसेस, तो किसी भी द्रव्य का जूस अगर आप लोग निकालते हैं तो इसलिए आयुर्वेद में बताया कि आपको किसी चीज का जूस अगर कंज्यूम करना है, जो चीज दवा है उस दवा का जूस आपको जो क-, मैं आहार के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, मैं दवा के बारे में बोल रहा हूँ। तो दवा की अगर आपको जूस कंज्यूम करना है तो उसकी मैक्सिमम लिमिट ट्वेंटी एम एल है।
ओके।
लोग दो दो ग्लास जूस पीने के लिए तैयार है आज कि करेले का जूस पी लूं और कल से मेरा डायबिटीज खत्म हो जाएगा, ऐसी धारणा में लोग रहते हैं जो सही नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरी नीम के बारे में बताया गया है कि नीम ये अवरुष है, मतलब पौरुषत्व को कम करने वाला, शुक्र धातु पे इंपैक्ट करने वाला है।
शुक्र धातु पे इम्पैक्ट कर
और जो चीज शुक्र धातु को लॉन्ग टर्म में इंपैक्ट करती है वो रेगुलर कंजम्पशन के लिए इंडिकेटेड नहीं है, उसका रेगुलर कंजम्पशन नहीं करना चाहिए। इसलिए किसी भी कोई भी कड़वी चीज़ ली और वो ज़्यादा मात्रा में हमने ले ली तो वो भी लीवर के लिए अच्छा नहीं है। एक सही अनुपात में अगर आप लोग लेते हैं तो बात ठीक है। नीम से ज़्यादा जिस कड़वी चीज़ को मैं प्रमोट करना चाहूँगा वो है गुड़ुची, गिलोय।
गिलोय।
तो गिलोय का अगर आप रस लेते हो, गिलोय के पत्तों का रस लेते हो, वो भी सही मात्रा में लगभग 10-15 एम एल तक, तो वो आपके लीवर के लिए अच्छा है। और एक दवा जो होती है जिसका भी कुछ मात्रा में उपयोग किया जाता है उसको किरा चिरायता बोलते हैं।
चिरायता, किरात तिक्त।
हाँ, किरात तिक्त। तो वो भी थोड़ी मात्रा में लीवर के लिए अगर आप लोग लेते हैं तो आपके लिए वो ठीक है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में नीम का जूस पी रहे हो, करेले का जूस पी रहे हो और उससे मेरा लीवर क्लीन हो जाएगा ऐसे अगर आप सोच रहे हो तो ये धारणा बिल्कुल गलत है।
इसे सर दो सवाल और मेरे मन में आते हैं। पहला कि ये कितने दिनों तक करना चाहिए, नीम, करेला, गिलोय, इसके बारे में आपने बोला, एक ये सवाल है। दूसरा सवाल है कि सर आजकल अभी हमने रस की बात की तो अब हम दिनचर्या टॉपिक पे आते हैं। तो सर आप हम ये भी देखते हैं कि लोग सुबह उठ के एलोवेरा, गिलोय, आंवला और वीट ग्रास ऐसे बहुत सारी चीज़ें एक साथ मिलाकर कॉकटेल के तौर पे पीते हैं, तो क्या ये प्रैक्टिस लीवर के लिए अच्छी है?
तो मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि गिलोय जो है वो रसायन वनस्पति है, तो उसको आप लॉन्ग टर्म ले सकते हो। उसको जो प्रिस्क्राइब डोज मैंने बताया 10 एम एल पंद्रह एम एल उतना लेने में उसमें कोई परेशानी नहीं है, आप लॉन्ग टर्म ले सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इंश्योर कर ले कि जिसको आप गिलोय कह रहे हो वो एक्चुअल में गिलोय है या नहीं।
ऐसा भी है?
हाँ, क्योंकि और एक वनस्पति जो आती है जो गिलोय जैसी दिखती है लेकिन उसके कारण आपके लीवर को प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए गिलोय जो होती है वो गिलोय ही आप कंज्यूम कर रहे हैं, उसके बारे में आपको सुनिश्चित करवा लेना, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट थिंग। दूसरी चीज़, जैसे मैंने बताया कि नीम लॉन्ग टर्म लेना अच्छा नहीं है, तो इसलिए अगर आपने एक हफ्ते 10 दिन या मैक्सिमम 15 दिन ले लिया छः महीने में तो उतना आपके लिए सफिशिएंट है। रिपीटेडली ले, लेते रहना ये इंडिकेटेड नहीं है, तो ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए। आंवले का जूस और वीट ग्रास जूस, ऐसे जूस के बारे में जो आपने बताया, तो ये जूस में प्रॉब्लम ये होता है कि ये बहुत से जूसेस जो होते हैं इनमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, ये नेचुरल जूस नहीं होते। मतलब मैंने आंवला लिया, उसका जूस निकाला और मैं तुरंत पी रहा हूँ, ऐसे नहीं होता है। बहुत से ये जूस जो जूस होते हैं, आंवला हो गया, एलोवेरा हो गया, ये सब चीज़ बोतल में पैक होके आती है और उसमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं।
हम्म।
तो अगर आप नेचुरली आंवला पीस के उसका जूस निकाल के आप पीते हो 10-15 एम एल बीस एम एल तो आपके लिए अच्छा है। लेकिन बहुत से लोग ये नहीं करते, बोतल में बना बनाया जो जूस होता है वो लेते हैं और उसको पीते हैं। वीट ग्रास के बारे में बहुत से लोग इसके बारे में बताते हैं कि वो बॉडी के लिए बहुत अच्छा है, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, लेकिन आयुर्वेद के बारे में उस उसका कुछ विस्तृत वर्णन न होने के कारण उसके बारे में बताने के लिए मैं अधिकारी व्यक्ति खुद को नहीं समझता हूँ। इसलिए उसके बेनिफिट हो सकते हैं, हो नहीं भी सकते, शायद नहीं भी हो सकते जितने कहा जाए, लेकिन उसको प्रिजर्वेटिव्स डाल के अगर आप ले रहे हो तो उसके बारे में उसमें अगर कुछ अच्छी चीज़ें या अच्छे गुण है तो प्रिजर्वेटिव्स डालने के बाद वो कितनी मात्रा में उसमें बने रहेंगे इसके बारे में मुझे तो बहुत डाउट्स हैं। इसलिए शायद नेचुरल कंडीशन में आप अगर घर पे ही वीट ग्रास उगाकर उसका जूस पीते हैं तो वो बेनिफिशियल हो सकता है, लेकिन प्रिजर्वेटिव्स डाल के अगर जूस लेते हैं तो वो उतना बेनिफिशियल हमारे लिए नहीं है। तो प्रिजर्वेटिव न डाल के आप नेचुरल जूस पियो, आंवले का पियो। अगर आपको गीली हल्दी मिलती है, गीली हल्दी, तो उसका जूस भी आप पी सकते हो, आंवले का पी सकते हो, गुड़ुची का पी सकते हो। ये ये जूस आप लंबे समय तक ले सकते हो, उससे दिक्कत नहीं है। लेकिन नीम का जूस, करेले का जूस, जामुन का जूस लॉन्ग टर्म नहीं लेना है।
सर इन्हीं से और एक दो सवाल उठते हैं, जैसे कि कई लोग सर प्रैक्टिस में रखते हैं कि आजकल बहुत जगह यूट्यूब पे भी प्रचार हो रहा है कि रोज़ सुबह नीम और हल्दी कि आजकल लोग कैप्सूल्स खाते हैं, टैबलेट्स लेते हैं या उसका पाउडर भी खाते हैं, क्या ये प्रैक्टिस लीवर के लिए अच्छी है, नीम और हल्दी?
नीम और हल्दी, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग बाद में बात करने वाले थे, लेकिन अभी बात छिड़ गई है तो इसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। नीम और हल्दी को मैं थोड़ा सा यहाँ पे सब्सटीट्यूट करना चाहूँगा नीम को आंवले से।
ओके।
तो आप नीम हटा के आप उसमें आंवला डाल दो, और आंवला और हल्दी ये दोनों चीज़ें आयुर्वेद में बताया गया है कि महेशु धात्री निशे, मतलब डायबिटीज के लिए बेस्ट दवा अगर कोई है तो वो आंवला और हल्दी है।
हम्म।
और हम लोग आजकल ऐसे कहा जाता है कि डायबिटीज इज also liver का disease, is a liver disease. Diabetes की शुरुआत लीवर से होती है और लीवर में गड़बड़ी होने के कारण क्या होता है, जैसे हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि लीवर के जो सेल्स होते हैं उसमें फैट एक्यूमुलेट होने की वजह से वो फूलने लगती है, वो बड़ी बड़ी होने लगती है, उनमें फैट जमा होने लगता है और इसके कारण इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप होने लगता है।
हम्म।
मतलब बॉडी ज़्यादा मात्रा में इंसुलिन तैयार करती है, पैनक्रियास को ज़्यादा काम करना पड़ता है। तो पैनक्रियास एक कंडीशन ऐसी आ जाती है कि पैनक्रियास काम कर करके थक जाता है और वो फिर इस ग्लूकोज को, ब्लड में जो ग्लूकोज है उसको मैनेज नहीं कर पाता है और उसकी वजह से पैनक्रियास जब दम तोड़ देता है तब हम लोग उसको कहते हैं कि 90% पैनक्रियास खत्म हो गया, मतलब हमें डायबिटीज हो गया।
ओके।
लेकिन इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? तो इसकी शुरुआत लीवर से हुई है।
हम्म।
सो शुगर मेटाबॉलिज्म या फिर ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म, शुगर के रेगुलेशन में भी लीवर का बहुत बड़ा रोल है। और कोविड में अगर आप लोग देखोगे तो कोविड में भी जिन लोगों को कॉम्प्लिकेशंस हुए थे कोविड के, नॉर्मल आदमी होगा तो उसके मुकाबले अगर आपको Fatty Liver है तो आपको कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस सिक्स छः गुना ज़्यादा है।
हम्म।
तो Fatty Liver आप में कोई, आपको अलग कोई बीमारी है तो वो बीमारी भी Fatty Liver के कारण गंभीर हो जाती है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखना बहुत आवश्यक है कि आयुर्वेद में बताया गया है कि मेह के लिए, प्रमेह के लिए धात्री निशा ये बहुत दो अच्छी औषधि है और साथ में ये दोनों औषधि कामला में भी बताई गई है, मतलब पीलिया जिसको हम लोग कहते हैं, जॉन्डिस जिसे कहते हैं, उसमें भी बताई गई है। कामला में स्वरस बताया गया है, इसका रस लेने के लिए बताया गया है। तो आंवला का और हल्दी का, हाँ, तो आंवला और हल्दी ये कामला के लिए भी अच्छी है और ये लीवर के लिए भी अच्छे। तो उसको अगर आप लोग रेगुलरली कंज्यूम करते हैं, it is definitely a good practice for your liver. तो जितने दिन तक आपको ये फ्रेश मिलेगा आप उसको फ्रेश लीजिए, फ्रेश कंज्यूम कीजिए। और जब आपको फ्रेश नहीं मिलेगा तो लगभग आंवला छः सात महीने तक आपको कम से कम फ्रेश मिलता है, और आपको जब वे फ्रेश नहीं मिलेगा तो आंवला और हल्दी इनका तीन ग्राम पाउडर अगर आप मॉर्निंग में एक बार लेते हैं तो उतना भी आपके लीवर को प्रोटेक्ट करने के लिए सफिशिएंट है, ऐसे मैं मानता हूँ।
ओके, ये ये कमाल की चीज़ थी कि आप नीम हल्दी लंबे टाइम तक ले लें, क्योंकि सर इसके पेशेंट्स भी देखने मिलते हैं कि बोलते हैं कि उनके जॉइंट से आवाज़ आने लग गई। कई मैरिड लोग हैं वो बोलते हैं कि अब उनको रिलेशन बनाने का मन नहीं करता है, शुक्र धातु रिलेटेड तकलीफ हो रही है, तो उसके बदले अगर वो आंवला लेंगे हल्दी के साथ तो उनके लीवर और बाकी बॉडी के लिए वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सर वीट ग्रास के बारे में बात कर रहे थे, आपने बोला कि आयुर्वेद में उसका वर्णन इतना खास है नहीं, पर सर हम देखते हैं कि गेहूं का जो नेचर है वो पचने में भारी होता है और कई लोग वीट ग्रास लेने से उनको वॉमिट भी होता है, तो क्या हम वीट ग्रास को हैवी मान सकते हैं पाचन के लिए, उसको जूस को भी?
मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, मैं यहाँ पे कुछ भी मैं जनरली ऐसे करता हूँ कि जिस चीज़ के बारे में मैंने ज़्यादा पढ़ा नहीं है या फिर जिसके बारे में मेरा अनुभव नहीं है, उस चीज़ के बारे में पॉजिटिव या नेगेटिव कोई भी कमेंट करने से मैं बचना प्रेफर करता हूँ। तो इसलिए ये क्योंकि एक साइंटिफिक डेलिबरेशन है, so unless and until I have a reference with me और I have a data with me, तो उसके बारे में कोई भी कमेंट मैं नहीं कर सकता हूँ, ऐसे मैं मानता हूँ।
Okay,
ये शायद मेरी लिमिटेशन हो, लेकिन मैं ऐसे चाहता हूँ कि मेरे मुंह से जो बात जाए वो ऐसी हो कि जिसका कहीं ना कहीं आधार हो या फिर जिसके बारे में कुछ ना कुछ अच्छा डाटा उपलब्ध हो।
ओके
ऐसा डाटा अगर कहीं पे उपलब्ध है तो उसके जो अधिकारी व्यक्ति है वो उसके बारे में शायद नेचुरोपैथी के जो लोग हैं वो शायद उसके बारे में ज़्यादा अच्छी तरह से बता पाएंगे, या फिर न्यूट्रिशन के जो लोग हैं वो उसके बारे में ज़्यादा अच्छी तरह से बता पाएंगे। आ, मैं उसके बारे में उतनी प्रिसाइज कमेंट नहीं कर पाऊँगा।
ओके सर हम दिनचर्या की बात कर रहे हैं तो आपने ऐसे डेली लोगों की कौन सी हैबिट्स देखी हैं सुबह के टाइम पे कि जो वो गलती करते हैं और जिसके कारण उन्हें पता नहीं होता पर उनका लीवर ख़राब होती जाता है?
ओके, इसके बारे में देखेंगे तो बेसिकली जो चीज़ें अनहेल्दी होती है ना एक बीमारी के लिए तो वो काफ़ी बीमारी काफ़ी बीमारियों को जन्म देती है, ये बात तो है। मतलब आप सुबह उठते कितनी बजे हो, यहाँ से शुरुआत होती है। तो आयुर्वेद में कहा गया है कि सुबह जल्दी उठना चाहिए। क्यों उठना चाहिए? तो वाग्भट जी बताते हैं कि ब्राह्मे मुहूर्ते उत्तिष्ठेत, मतलब ब्राह्म मुहूर्त पे उठना चाहिए, मतलब सूर्योदय से लगभग डेढ़ घंटे पहले तक का जो काल होता है वहां में आपको उठना चाहिए। एक मुहूर्त लगभग 48 मिनट्स का होता है, तो ब्राह्म मुहूर्त पे उठना चाहिए ऐसे बताया गया है। तो क्यों उठना चाहिए, उसके आगे का लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोग यह ध्यान में रखते हैं कि ब्राह्मे मुहूर्ते उत्तिष्ठेत स्वस्थो रक्षार्थम आयुषः, कि स्वस्थ व्यक्ति को अपने आयु की रक्षा करने के लिए, लॉन्ग टर्म जीने के लिए सुबह जल्दी उठना चाहिए।
ओके। हाँ हाँ।
तो सूरज उगने के बाद भी मैं सो रहा हूं, इसका तात्पर्य ये बनता है कि सूरज उगने के बाद भी अगर मैं सो रहा हूं तो इसका अर्थ ऐसे होता है कि मैं कहीं ना कहीं मेरी जिंदगी कम कर रहा हूं, मेरा लाइफ स्पैन कम कर रहा हूं। तो शुरुआत तो सुबह उठने से ही होती है। सुबह उठने के बाद आप क्या करते हो, तो जो चीज़ें होती है कि अगर और अगर आप सुबह को आपको टाइम पे उठने की आदत है, सूर्योदय के पहले अगर आप उठते हो या सूर्योदय के काल में आप उठते हैं, तो नेचुरली आपको इवैक्यूएशन होगा, आपको डाइजेशन की और पेट साफ होने की तकलीफ नहीं होगी, आपको कॉन्स्टिपेशन बाय एंड लार्ज नहीं होगा। तो ये भी उसका एक बेनिफिट है। और ऐसे कहा जाता है कि जिसका पेट साफ उसका गुनाह माफ। तो अगर आपका पेट साफ है तो इसका मतलब अच्छा है कि आपका डाइजेशन अच्छा है, तो आपकी डाइट में थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाएगा तो वो बॉडी मैनेज कर लेगी, बॉडी बॉडी बहुत संभालती है हमें। तो ये चीज़ है, इसलिए टाइम पे उठना एक इम्पॉर्टेंट है। दूसरी और एक चीज़, regular exercise at least for thirty minute per day.
हाँ हाँ।
उसमें भी अगर आप सुबह के समय में अगर एक्सरसाइज करते हैं, क्योंकि आयुर्वेद ये कहता है कि जैसे हमने देखा है कि हमारे यहाँ पे एक साल में छह ऋतुएं होती है, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत, शिशिर। ये आजकल पढ़ाया नहीं जाता है क्योंकि हम लोग फोर सीजन्स सीखते हैं, या फिर बॉलीवुड हमें बताता है कि पतझड़ सावन बसंत बहार, ओके। लेकिन आयुर्वेद की छह ऋतुएं होती है और आयुर्वेद ये कहता है कि एक दिन में ये छह ऋतु होती है।
एक दिन में भी छह ऋतु होती।
हाँ, एक दिन में ये छह ऋतु होती है। तो सुबह जब हम लोग उठते हैं तब हेमंत ऋतु होती है, क्योंकि हेमंत ऋतु में ठंडी होती है और दिन भर का जो लोएस्ट टेम्परेचर होता है that is around at the time of sun sunrise.
Okay.
तो जब सूरज उगता है तब दिन भर का जो लोएस्ट टेम्परेचर होता है तब होता है, तब मतलब हेमंत ऋतु तब स्टार्ट हो जाता है।
और हेमंत ऋतु में हमारे यहाँ पे एक्सरसाइज करने के लिए बोला है। इसलिए एक्सरसाइज अगर हम लोग सुबह उठ के तुरंत, मतलब हम लोग सुबह उठने के बाद हमारा पेट साफ हो चुका है और तुरंत हम लोग एक्सरसाइज करते हैं, प्रिफरेबली सूर्य नमस्कार करते हैं, तो वो बॉडी के लिए बहुत अच्छा एक्सरसाइज है, बहुत फायदेमंद है। बहुत से लोग क्या करते हैं कि एक्सरसाइज में ये चीज इंपॉर्टेंट है कि आपको पसीना आए।
ओके।
आजकल लोगों को पसीने छूटते हैं जब बॉस की डांट खाते हैं तभी छूटते हैं, या फिर बच्चे होंगे तो टीचर की डांट खाते हैं तभी उनको पसीने छूटते हैं। लेकिन एक्सरसाइज करके स्वेटिंग होना ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। और उसके लिए दिन भर में अगर आप 30 मिनट भी व्यायाम करते हो, जिससे स्वेटिंग होना ज़रूरी है। और मेरा खुद का ये अनुभव है, अगर आप रेगुलरली सूर्य नमस्कार करते हो और अगर आप 40 से ज़्यादा सूर्य नमस्कार करते हो, सूर्य नमस्कार जनरली 12 होते हैं, 12 और या फिर उस उसके 12 के सेट्स होते हैं, मतलब 12, 24, 36, 48, 60 इस तरह के उसके सेट्स होते हैं। तो मेरा व्यक्तिगत अनुभव अगर है, अगर आप अच्छी तरह से सूर्य नमस्कार करते हैं और वो अगर एक बार 40 के ऊपर जाने लगते हैं तो आपको स्वेटिंग होना शुरू करते हैं।
ओके।
तो अगर आप दिन में 60 सूर्य नमस्कार भी अगर आप कर लेते हो, जो करने के लिए लगभग 20 से 25 मिनट का समय लगता है, और उसके पहले आप अगर आपको बॉडी की बॉडी की थोड़ी सी स्ट्रेचिंग करते हो और उसके बाद में आप थोड़ा सा रिलैक्स होते हो शवासन करके, तो लगभग 30 मिनट आपके हो जाते हैं।
हम्म।
आपका 30 मिनट का टाइम कंप्लीट हो गया, आपकी बॉडी रिलैक्स हो गई, मतलब आपके क्रोध हो गया, आपका टेंशन हो गया, वो भी कम होने में मदद मिलती है, आपका स्वेटिंग भी हो गया, तो आपके सभी क्राइटेरिया इस चीज़ में फुलफिल हो गए।
हम्म।
तो लैक ऑफ एक्सरसाइज ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। दू, हाँ, दूसरी और एक चीज़ हम लोग बहुत देर से चर्चा कर रहे हैं यहाँ पे, तो ज़्यादा देर बैठ के बात करना ये भी चीज़ लीवर के लिए ख़राब है।
हम्म।
तो जो लोग होशियार होते हैं वो टेड टॉक देते हैं, क्योंकि टेड टॉक में खड़े होके आपको बात करनी पड़ती है। तो ज़्यादा देर सिडेंटरी रहना, बॉडी की मूवमेंट न करना, ये भी चीज़ हमारे बॉडी के लिए उतनी अच्छी नहीं है। Sitting is a new smoking, ये शायद कोट हमारे कुछ दर्शकों ने सुना होगा कि स्मोकिंग जितना हमारे लिए बैड है, स्मोकिंग करने से एक आदमी की लाइफ जितनी घटती है, उससे भी ज़्यादा लाइफ एक घंटा बैठने से घटती है, एक घंटा कंटिन्यू बैठे रहने से घटती है।
ओके। हम्म। एक घंटा कंटिन्यू बैठे रहने से।
तो एक जगह पे ज़्यादा देर तक बैठना नहीं चाहिए, ये भी चीज़ यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको मूवमेंट करती रहनी चाहिए।
ओके।
तो जितना आप मूवमेंट करोगे उतना आपकी बॉडी में, बॉडी के लिए अच्छा है। तो सिडेंटरी लाइफ रहना ये भी एक चीज़ ऐसी है कि जो बढ़ाती है। नींद के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि दिन में सोना, ये भी चीज़ हमारे लीवर के हेल्थ पे बैड इफेक्ट करती है।
हम्म।
तो ये, और आजकल लोग मैंने कोविड के टाइम पे देखा था, जब लोग घर पे रहते थे, जब लॉकडाउन था, तब पेशेंट आते थे और बताते थे कि डॉक्टर, तो मैं उनको पूछता था कि आप कितने बजे सोचते सोते हो, तो वो बताते हैं कि डॉक्टर मैं रात को एक बजे, डेढ़ बजे, दो बजे सोता हूँ। तो मैं उनको पूछता था कि आप टाइम पे क्यों नहीं सोते हो, तो बोलते हैं कि सुबह जल्दी उठ के कहीं जाना तो है नहीं, तो क्या करेंगे, इसलिए हम लोग रात को देर तक जगते हैं। अब लोगों को मैं पूछता हूँ कि आप कितने बजे सोचते हो, सोते हो, तो अब भी वो वही बताते हैं कि हम लोग एक बजे सोचते सोते हैं, डेढ़ बजे सोचते सोते हैं, क्योंकि ऑफिस का काम ही हमारा, अगर वर्क फ्रॉम होम है तो ऑफिस का काम ही ग्यारह बारह बजे तक चलता है।
रहता है, राइट।
जो ऑफिस में जाते हैं वो लोग भी बोलते हैं कि दिन भर में कुछ एंटरटेनमेंट हुआ नहीं है, इसलिए मैं अभी रात को नेटफ्लिक्स पे सीरीज देखूंगा या फिर मैं कोई मूवी देखूंगा और मैं एक डेढ़ बजे सो, सोऊंगा। तो बेसिकली हम ये चाहते हैं कि हमें डेढ़ दो बजे सोना है।
ओके।
कंडीशन कोई भी हो, हम लोग उसके लिए कुछ बहाना ढूंढ लेते हैं कि कुछ काम है तो उसकी वजह से भी हम लोग डेढ़ दो बजे तक जगते हैं, और कुछ काम नहीं है फिर भी हम लोग डेढ़ दो बजे तक जगते हैं। तो this is our choice that we want to sleep late.
Okay.
Late night हमें सोना है, ये हमारी आदत बन चुकी है और कोई ना कोई बहाना हम लोग इसके लिए बनाते हैं। तो टाइम पे सोना और कम से कम छः से आठ घंटे की साउंड स्लीप, अच्छी sleep, good quality of sleep is important for overall health and that also applies to liver health. तो छः से आठ घंटे तक अच्छी तरह से नींद होना ये भी हमारे liver के लिए आवश्यक है। और छः से आठ घंटे मतलब मैं दो बजे सो गया और आठ बजे उठा तो वो नहीं चलेगा।
<laughs>
आप कौन से समय पे लेते हैं वो नींद, उसके ऊपर भी, भी उसके ऊपर भी उसकी क्वांटिटी डिपेंड करती है। तो मैं ऐसे कहूँगा कि लगभग हमें साढ़े नौ दस बजे तक, मैं ऐसे मैं ऐसे नहीं एक्सपेक्ट करूँगा कि आज सभी जैसे हम पहले लोग देहात में सोते थे कि आठ बजे सो जाते थे और सुबह चार बजे उठते थे, शायद ये हमारे लिए आज पॉसिबल नहीं है। लेकिन आप दस बजे सोने का ट्राई कीजिए और सुबह छः बजे तक आप साढ़े पाँच छः बजे तक उठने का ट्राई कीजिए, तो आपको उससे स्वास्थ्य भी मिलेगा और उससे आपको क्या होगा कि आपको अपने ही लाइफ के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा, जो अच्छी चीज़ों के लिए, आपके जो हेल्थ के लिए ज़रूरी है, आपके जो प्रोफेशनल लाइफ में एक्सेलेंस पाने के लिए ज़रूरी है, वो आपको उससे मिल सकती है। तो नींद समय पे लेना, नींद सही मात्रा में लेना, ये भी चीज़ liver के हेल्थ के लिए बहुत आवश्यक है।
और नींद के बारे में liver बहुत बार ऐसे लगता है liver और नींद का क्या लेना देना, पर जैसे सर ने एक स्लीप एपनिया एक तकलीफ बताई थी कि लोगों को खर्राटे के कारण नींद डिस्टर्ब होती है। और अष्टांग सर संग्रह और हृदय में भी एक श्लोक है कि निद्रायतम सुखम दुखम पुष्टिकार्श बलाबलम, कि इंसान का सुख दुख बल, वो उसकी सेक्सुअल लाइफ अच्छी रहेगी ख़राब रहेगी, जिंदा रहेगा मरेगा, वो नींद डिसाइड करती है। इतना इंपॉर्टेंट आयुर्वेद में कहा गया है। सर ने बोला बट टाइम ये नहीं कि आप दो बजे रात को सो रहे हो सुबह आठ बजे उठ रहे हो, तो वो अच्छा नहीं है। और सर हम दिनचर्या में आपने कई सारी चीज़ें बताई कि ये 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 स्टेप आप करेंगे तो अच्छा है liver के लिए, ये नहीं करोगे तो तकलीफ होगी। सर सुबह उठ के कई लोग पानी पीना पसंद करते हैं, तीन ग्लास चार ग्लास, कई लोग तो तांबे के बर्तन में पानी रखे हुए रहते हैं और सुबह उठ के वो पानी पीते हैं, सोचते तांबे का पानी अच्छा है, लीवर साफ होगा, ये होगा। तो क्या सुबह उठ के तीन चार ग्लास पानी पीना ये लीवर की बीमारियों से कुछ संबंध है इनका?
इसमें एक चीज़ थोड़ी सी ध्यान में रखनी होगी, liver क्लेंजिंग में ये कोई एक चीज़ कर लूँगा और उससे मेरा liver क्लेंज हो जाएगा या क्लीन हो जाएगा, ऐसी कोई चीज़ होती नहीं है। तो day in and day out हमें liver के लिए जिस तरह से liver twenty four by seven काम करता है, उसी तरह से हमें भी जो ट्वेंटी फोर बाई सेवन हम लोग जो अलग अलग चीज़ें करते हैं उसका अफेक्ट हमारे liver पे होता है।
हम्म,
विरेचन नाम का जो पंचकर्म होता है उसका डेफिनेटली liver पे अच्छा इफेक्ट होता है, लेकिन कुछ छोटी सी भी चीज़ कर लो और उससे मेरा liver डिटॉक्सीफाई हो जाएगा, कोई मैं जूस पी लूँ, एप्पल सीडर विनेगर पी लूँ और उससे मेरा liver क्लियर हो जाएगा, ऐसी धारणा में अगर आ, हमारे दर्शक हैं तो मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि ऐसी एक कोई चीज़ मैंने कर ली और उससे मेरा liver डिटॉक्सीफाई हो गया, ऐसे होता नहीं है। तो इस चीज़ से बचना ज़रूरी है। और ज़्यादा पानी पीने की बारे में अगर कहना चाहूँ मैं तो उस अत्यम्बु पानी से कहा जाता है या उषपान लोग कहते हैं कि सुबह उठ के पानी पीना चाहिए। तो सुबह आपकी कब होती है ये ध्यान में रखना। जैसे मैंने कहा कि सुबह कब होती है, कब आप उठते हो, जब जब जागो वही सवेरा है, ऐसे लोग सोचते, तो वैसे नहीं है कि कौन से समय पे आप उठते हो। और ज़्यादा मात्रा में सुबह उठ के अगर आप लोग दो दो तीन तीन गिलास पानी पीते हो तो आपका जो अग्नि होता है, जो आपकी डाइजेस्टिव कैपेसिटी होती है, उसको कहीं ना कहीं आप सुबह ही बुझा देते हो। और वो अगर आप करते हो, अगर आप अपने पाचन तंत्र को धीमा कर देते हो तो उस पाचन तंत्र को वापस उस जगह पे लाने के लिए बॉडी को एनर्जी कंज्यूम खर्च करनी पड़ती है, जो आपके ओवरऑल हेल्थ के लिए अच्छे नहीं है। इसलिए सुबह उठ के ज़्यादा पानी पीना ये भी चीज़ liver के लिए फ़ायदेमंद नहीं है। तो उसके अगला सवाल आता है तो पानी कितना पीना चाहिए ऐसे, तो इसके लिए सादा नियम यह है कि जब प्यास लगे तब पानी पियो, नंबर वन।
हम्म,
बहुत से लोग ऐसे कहते हैं कि हमें हम लोग इतने टूट चुके हैं प्रकृति से कि हमें कब प्यास लगती है ये भी हमें पता नहीं है। तो आप एक महसूस करो कि अगर आप आपके एक्जिला में, एक्जिला में मतलब आपके काख में अगर आप हाथ लगाते हो और वहाँ पे आपको मॉइस्ट फील होता है, वहाँ पे अगर आपको ठंडा और मॉइस्ट फील होता है, मॉइस्ट के लिए क्या शब्द, गीलापन वहाँ पे अगर आपको फील होता है तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर ओके है, आपको ज़्यादा पानी पीने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म, ओके।
इसके आगे जाके कुछ लोग और बोलते हैं कि नहीं हमें आंकड़ों के हिसाब में ही बताओ।
ओके।
तो ऐसे अगर बताना है तो 40 ml पर kg of your body weight, आपका जितना वजन है उसको आप 40 से मल्टीप्लाई कर दीजिए।
हम्म, हम्म। ओके, जैसे साठ किलो वजन है तो
हाँ, तो 60 किलो वजन है तो 60 इंटू फोर्टी हो गया, उसका उत्तर है 2400।
तो उस आदमी के लिए 2400 ml पानी, दो लीटर और लगभग ढाई लीटर करीब करीब पानी पीना उस आदमी के लिए ओके है। तो इतना ही पानी पर्याप्त पीना हमारे लिए पर्याप्त है। उससे ज़्यादा पानी पीने से आ, सिर्फ एक ही चीज़ होगी कि आपको ज़्यादा वॉशरूम जाना पड़ेगा, उससे ज़्यादा कुछ बेनिफिट आपके liver को या ओवरऑल हेल्थ को होने वाला नहीं
सर, आदतों की बात कर रहे हैं तो एक और आदत हम देखते हैं, कई लोगों को सुबह उठ के बेड टी, बेड कॉफ़ी या आ, कई लोगों को दूध पीना बहुत पसंद होता है, तो वो सुबह उठते हैं और दूध लेते हैं, तो क्या ये आदत liver को ख़राब कर सकती है, चाय, कॉफ़ी या दूध पीना?
है। देखिए, चाय, कॉफ़ी, दूध पीना और बेड टी बेसिकली ये तो वेस्टर्न कंट्रीज से हमारे पास आई आई हुई चीज़ है, तो इसके बारे में तो मतलब ये बेसिकली हमारे लिए अच्छी नहीं है। अगर आप आ, मैं बेड टी छोड़ के बात कर रहा हूँ, ऐसे कुछ रिसर्च हुए हैं जिसमें ऐसे बताया गया है कि अगर आप चाय की तुलना में अगर कॉफ़ी पीते हैं, स्पेशली ब्लैक कॉफ़ी अगर पीते हैं, तो हमारे liver के हेल्थ के लिए वो अच्छी है। ऐसे कुछ रिसर्च रिसर्चेस अवेलेबल है।
ब्लैक कॉफ़ी ना कि मिल्क वाली।
ब्लैक ब्लैक कॉफ़ी ब्लैक कॉफ़ी अगर आप पीते हैं तो वो आपके, या फिर कम जिसमें दूध कम है और पानी ज़्यादा है, ऐसी कॉफ़ी भी अगर पीते हैं तो एक सर्टन एक्सटेंट तक आपके liver के लिए अच्छी है।
हम्म, हम्म।
उससे Fatty Liver से रिस्ट्रिक्ट करने में कुछ हद तक मदद मिलती है, ऐसे बताया गया है।
हम्म,
तो आप liver के हेल्थ के लिए अगर आप लोग देखोगे तो चाय की तुलना में चाय की तुलना में इस इन टू इन्वर्टेड कॉमा कहीं ना कहीं कॉफ़ी आपके लिए बेहतर है, ऐसे हम लोग कह सकते हैं। और दूसरी चीज़ कि इस इसका मतलब liver के लिए कॉफ़ी अच्छी है, इसलिए मैं दिन में पाँच पाँच छः छः बार कॉफ़ी पीना शुरू कर दूं, ये भी चीज़ ठीक नहीं है, क्योंकि कॉफ़ी में कैफीन होता है और कैफीन के बाकी साइड इफेक्ट्स हमारे बॉडी पे हो सकते हैं, बिकॉज कैफीन इज नॉट, एक सर्टन अमाउंट से ज़्यादा कैफीन बॉडी के लिए अच्छा नहीं है। इसलिए दिन में अगर आप एक आध बार ब्लैक कॉफ़ी पीते हो या फिर कम दूध डाल के कॉफ़ी पीते हो, उसमें शक्कर नहीं के बराबर डालते हो, तो वो आपके liver के लिए अच्छा हो सकता है। लेकिन बेड टी लेना, सुबह उठ के तुरंत कॉफ़ी पीना, तुरंत चाय पीना, फॉर दैट मैटर सुबह उठ के तुरंत दूध पीना, क्योंकि पहले आप एक्सरसाइज करो, व्यायाम करो, उसके बाद दूध पियो, वो ओके है।
हम्म,
लेकिन सुबह उठ के तुरंत बात पीना या दिन में तीन तीन चार चार छः छः बार दिन भर मीटिंग कर रहे हैं, भूख लग रही है, उसको मिटाने के लिए आप कॉफ़ी पी रहे पी रहे हो, चाय पी रहे, तो ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। लेकिन कॉफ़ी पर्याप्त अगर आप इंडिकेटेड मात्रा में जिस तरह से मैंने बताया अगर वैसे लेते हैं तो वो आपके liver के लिए बेनिफिशियल हो सकती है।
सर, liver की खराबी में आपने जब हम बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले तो आपने कहा था द्रव्य, स्निग्ध और गुरु, ऐसे जो चीज़ें लिक्विड वाली है, चिकनी है और पचने में भारी है, वो आपके liver को या रक्त को ख़राब करने का ज़्यादातर काम करती है। तो दूध या चाय उस कैटेगरी में आते हैं क्या?
नहीं तो चाय उस कैटेगरी में आज आ जाती है क्योंकि वो द्रव है ज़्यादा मात्रा में। दूध उस कैटेगरी में नहीं आता है। स्पेशली अगर हम लोग गाय के दूध के बारे में बात करें और वो भी देसी गाय के दूध के बारे में बात करें, A one A two type ये जो मिल्क के होते हैं उसके बारे में बहुत, ए टू मिल्क जो होता है देसी गाय का जो होता है वो अच्छा होता है। उसमें भी मिल्क के बारे में भी बहुत आजकल अलग-अलग धारणा है और हम लोग जो पीते हैं वाइट कलर का जो सब्सटेंस पीते हैं या वाइट कलर का जो लिक्विड पीते हैं वो दूध है या नहीं, इससे शुरुआत होती है।
ओके।
दूसरी और एक चीज़ होती है कि आजकल बहुत सी जो एनिमल्स होते हैं, दूध देने वाले जो पशु होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा मात्रा में हार्मोन्स दिए जाते हैं और ये हार्मोन्स अगर उसको दिए जाते हैं तो उसकी वजह से भी उनके दूध में ज़्यादा मात्रा में फैट आता है और ये फैट कहीं ना कहीं आपके हृदय को, आपके यकृत को, liver को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए अगर आपको देसी गाय का दूध मिलता है तो वो कंपैरेटिवली आपके हेल्थ के लिए और आपके liver के लिए ज़्यादा अच्छा है। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि बटर मिल्क अच्छा है, उसी तरह से घी भी अच्छा है, घी भी अच्छा है liver के लिए, ये भी चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए। थोड़ा और उसके बारे में, घी के बारे में थोड़ा और बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन ये चीज़ें अच्छी है। लेकिन उसका भी ज़्यादा अभ्यास, मतलब ज़्यादा दूध पीना, दिन भर में आधा लीटर एक लीटर दूध पीना, इस तरह से हमें नहीं करना चाहिए अगर आप पूरा भोजन सब खा रहे हो तो।
इवन हमारे आयुर्वेदिक शास्त्रों में भी लिखा है कि सुबह का दूध ज़्यादा भारी होता है, क्योंकि आज तो कोई भी जानवर मुश्किल से चरते होंगे,
आजकल इंसान ज़्यादा चरते हैं।
इंसान ज़्यादा चरते हैं, कि पहले के जानवर रात भर आराम करते थे, इसलिए अगर सुबह उनका दूध निकाला जाता था तो वो भारी होता था, और वो दिन भर जो जानवर घूमते थे इसलिए, और शाम को दूध निकाला जाता था तो वो हल्का होता था, ऐसा भी वर्णन है। सर, नाश्ता अपने देश में एक बहुत कॉमन चीज़ हो गई है और कई लोग बोलते हैं कि सुबह नाश्ता तो करना ही चाहिए, सबसे मेन खाना आपका नाश्ता होता है। तो क्या नाश्ते से जुड़ी हुई आपने कुछ चीज़ें देखी है जो liver को, जो लोग गलती करते हैं और उनका liver ख़राब होता है?
हाँ, तो नाश्ते में लोग क्या करते हैं कि उसके लिए जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया और जो मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि हेल्दी है, हेल्दी है, इसलिए आप एक स्पेसिफिक तरह का नाश्ता अगर ले रहे हो, एग्जैक्टली कॉर्नफ्लेक्स अगर आप ले रहे हो तो वो आपके liver के लिए अच्छा नहीं है।
कॉर्नफ्लेक्स जैसे आइटम।
देखिए कि कोई भी चीज़ खाने के बाद मेरे बॉडी में शुगर कितनी बढ़ती है ये बताने वाली जो चीज़ होती है उसे ग्लाइसेमिक इंडेक्स कहा जाता है।
हाँ हाँ। ओके।
तो हम लोग चावल नहीं खाते हैं, लोग बोलते हैं कि चावल नहीं खाने चाहिए क्योंकि चावल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा है। ये चावल की वैरायटी के अनुसार बदलता है, फिर भी चावल का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है ये लगभग 55 से लेकर 70 तक इतना होता है।
हम्म हम्म हम्म।
जो हेल्दी कॉर्नफ्लेक्स आप खाते हो उस हेल्दी कॉर्नफ्लेक्स का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 82 है।
ओके।
मतलब जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 55 से लेकर 70 तक है वो चावल बुरा है, लेकिन जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 82 है वो कॉर्नफ्लेक्स अच्छे कैसे हो गए?
हम्म। हम्म।
तो ये भी चीज़ हमें समझना ज़रूरी है कि अगर हेल्दी है इसलिए अगर हम लोग कॉर्नफ्लेक्स खा रहे हैं या अगर हम लोग डेली अंडे खा रहे हैं। आजकल मैं देखता हूँ जिम में जाने वाले कुछ यंग बॉयज़ है जो वो प्रोटीन फ्रीक इतने हो गए कि प्रोटीन खाना चाहिए, प्रोटीन खाना चाहिए, इसलिए वो दिन में आठ आठ दस दस सोलह सोलह अंडे खाने वाले लोग हैं। तो उनसे मैं कहता हूँ कि आप कम से कम अपने हेल्थ के बारे में मत सोचो, कम से कम आप मुर्गे के बारे में सोच दो, सोच लो, वो कहाँ से बेचारी इतने अंडे देगी आपको। तो ये भी चीज़ ज़्यादा मात्रा में खाना या ज़्यादा मात्रा में नॉनवेज खाना, ये भी चीज़ हमारे liver को अफेक्ट करने वाली है, हमारे liver के लिए अच्छे नहीं है। तो डेली एग्स खाना, एग्स और ब्रेड खाना, ब्रेड ऑमलेट खाना, ये भी चीज़ हमारे लिए liver के लिए अच्छी नहीं है। और अगर मैं कहना चाहूँ तो ब्रेकफास्ट ये itself is not a Indian concept, तो ब्रेकफास्ट ये भारत का कंसेप्ट नहीं है।
हम्म।
तो अगर आप अच्छी मात्रा में अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हो तो ऐसे टाइम पे आप ब्रेकफास्ट कर सकते हो, लेकिन वो नपातुला होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ब्रेकफास्ट नहीं होना चाहिए। और ऐसा एक रिसर्च भी पब्लिश हुआ है कि जो लोग ज़्यादा मात्रा में ब्रेकफास्ट करते हैं उनका वज़न बढ़ता है।
ओके।
हाँ, तो उससे अच्छा मैं जनरली जो मेरे पेशेंट्स को बताता हूँ कि आप लगभग दस, साढ़े दस, ग्यारह बजे तक आप अगर खाना खाते हो, आपका लंच लेते हो, ब्रेकफास्ट न करते हुए दस से ग्यारह के बीच में आप लंच लेते हो और सूर्यास्त होते होते अगर आप भोजन करते हो, जहाँ जैसे ये हमारे यहाँ पे ज़्यादातर जैन कम्युनिटी में देखा जाता है, और सूर्यास्त होते होते अगर आप भोजन करते हो शाम को छः, सात, साढ़े सात बजे तक, तो आप दो ही बार भोजन करोगे और वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट भी होगा और उसका आपकी बॉडी के ऊपर एक्स्ट्रा कुछ बर्डन नहीं होगा।
हम्म।
क्योंकि क्या हो गया है कि हम, हम ब्रेकफास्ट कब कर सकते हैं, जब हम लोग अच्छी मात्रा में एक्सरसाइज कर सकते कर रहे हैं। तो अगर हम लोग अच्छी मात्रा में ब्रेकफास्ट करेंगे तो बात ठीक है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि हम लोग में बहुत कम लोग ऐसे हैं कि जो कसरत करते हैं, शायद कुछ प्लेयर्स होंगे, अलग-अलग गेम्स जो खेलने वाले प्लेयर्स होते हैं, अलग-अलग लेवल्स पे खेलने वाले, स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पे, उनको शायद इस चीज़ की उतनी ज़रूरत हो। लेकिन नॉर्मल आपके मेरे जैसे डॉक्टर्स हो गए या फिर जो ऑफिस में काम करते हैं जिनकी उतनी ज़्यादा कसरत होती नहीं है, जिनकी उस तरह का उनके काम का नेचर नहीं है, तो उन लोगों को ब्रेकफास्ट करना ही चाहिए। तो breakfast is not mandatory number one. तो ब्रेकफास्ट अगर आप हल्का फुल्का भी करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। और स्पेशली कॉर्नफ्लेक्स जैसे, या फिर डेली एग्स खाना, इस तरह का ब्रेकफास्ट, या फिर डेली कुछ ना कुछ जिसको कहते हैं कि रेडी टू ईट, जैसे आजकल उपमा वगैरह ये भी चीज़ ऐसे होती है कि जिसमें आप पानी डालो और उसको तुरंत आप बना के खा सकते हो, तो ऐसी चीज़ में भी प्रिजर्वेटिव्स ज़्यादा होते हैं। या फिर लोग रेडी टू ईट सूप्स होते हैं, उनका ब्रेकफास्ट के लिए प्रयोग करते हैं, तो वो अगर आप तुरंत बना रहे हो तो वो आपके लिए अच्छा नहीं है।
हाँ, हाँ।
तो ये चीज़ ध्यान में रखिए।